हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ में एक बहुत ही टेस्टी सी mathri की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इन्हें अगर आप एक बार बना लेते हैं तो महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। सुबह का नाश्ता हो या फिर शाम की चाय, आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को LIKE, SUBSCRIBE एंड SHARE ज़रूर करिएगा। चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले आधा किलो मेथी को हमने इस तरीके से पत्तों में तोड़ लिया है। इसमें डंठल बिल्कुल भी ना रहने दें और इसके बाद इसे धुल करके अच्छे से पोंछ लेंगे, पानी नहीं रहने देंगे और इसे बारीक बारीक हमें काट लेना है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरीके से इसे जितना हो सके बारीक काटें, जिससे हमारी mathri बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनेगी। ये हमने काट करके कटोरे में निकाल लिया। अब इसमें एक कप भर करके गेहूं का आटा डाल देंगे। आप इसकी जगह चाहें तो मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच भरकर आमचूर पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे, दो चुटकी के करीब हींग डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। ये हमने नमक ले लिया, नमक टेस्ट के हिसाब से आप डालें और सबको मिला करके अच्छे से। इसके बाद में अब इसमें मोयन देने के लिए दो चम्मच भर करके मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। आप इसकी जगह चाहें तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सभी को अच्छी तरीके से एक बार मिला लेंगे ताकि ये जो हमने ऑयल डाला है ये अच्छे से आटे में मिल जाए। अब इसमें पानी डालते हुए हमें सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार कर लेना है। बिल्कुल जैसे हम रोटी के लिए आटा तैयार करते हैं वैसे ही इसका भी आटा हमें तैयार करना है। आटे को कितना सॉफ्ट रखना है ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इतना ही सॉफ्ट रखें। इसके बाद अब आटे का एक छोटा सा टुकड़ा ले लेंगे, जितना रोटी के लिए लेते हैं उससे थोड़ा बड़ा साइज लेंगे और इसे इस तरीके से चपटा कर लेंगे। सूखा आटा इसमें लपेट करके और इसकी एक बड़े साइज की रोटी बेल कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने रोटी बेल ली है। अब कोई भी इस तरीके का बर्तन ले लेंगे जो आगे से शार्प हो। मैंने ये ग्लास लिया है और इसकी मदद से हम इसकी पूड़ियाँ काट लेंगे। आप इसकी जगह चाहें तो अगर बड़े साइज़ की बनाना चाहते हैं तो बड़ा बर्तन ले सकते हैं, पर मैं इन्हें इसी साइज़ का बना रही हूँ। इससे हमें जितनी भी पूड़ियाँ काटनी इस तरीके से हम काट करके तैयार कर लेंगे। ये हमने सभी को काट लिया है। अब इसके साइड में जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है इसे हम इस तरीके से आराम से निकाल देंगे। ये देखिए अब हमने ये फोक ले लिया है, इसकी मदद से हम इनमें होल कर देंगे। ये बहुत ज़रूरी है, इससे हमारी जो mathri बनेगी वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी, बिल्कुल भी फूलेगी नहीं, इसलिए आप इसमें होल ज़रूर करें। ये देखिए हमने सब में होल करके तैयार कर लिया है। अब हमने तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया और इन मठरियों को एक एक करके इस तरीके से डाल देंगे। जब ये पकने लगेंगी तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर दें और इन्हें हल्का सा इस तरीके से चला दें ताकि सभी जगह अच्छे से ही पक जाएं।
ये देखिए एक साइड ये पक गई हैं, अब इन्हें पलट लेंगे। जैसे ही एक साइड पकती हैं तुरंत इन्हें पलट लें, जलने ना पाएँ, क्योंकि हमने इन्हें खस्ता बनाना है, इसलिए थोड़ा हमने इसका पतली ही रोटी बनाई थी, इसलिए ज़रूरी है कि आप इसे देखते रहें कि ये दूसरी साइड जलने ना पाए। इस तरीके से देखिए हमने पलट कर दूसरी तरफ भी सेक लिया इन्हें, और ये बहुत ही अच्छे से कलर इनमें आ चुका है, अच्छे से पक चुकी हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारी टेस्टी सी मठरी बन कर के तैयार है। ये बहुत ही क्रिस्पी है। देखिए मैं आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ ये कितनी खस्ता बनी है।